बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज गणेश चतुर्थी है। गणेश चतुर्थी के उपलक्ष्य पे मेरी ओर से आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ। बच्चों, जो बच्चे स्टेनोग्राफर्स और रिपोर्टर की तैयारी कर रहे हैं, वो उनको भी मैं अग्रिम शुभकामनाएँ देता हूँ। एक बात ध्यान रखें कि जिन बच्चों को रिपोर्टर की परीक्षा देनी है, वे किन परिस्थितियों में इस परीक्षा को दे रहे हैं, ये भी उन्हें ध्यान रखना है। कोरोना काल भी चल रहा है और नई नई चीज़ों की नई नई आउटलाइनों का अभाव वो भी उनके सामने नज़र आ रहा है। तो बच्चों, मैंने इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जिन पुस्तकों का निर्माण किया है, वो आपके लिए बहुत ही कारगर उपयोगी सिद्ध होगी। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो बच्चे रिपोर्टर की तैयारी कर रहे हैं, वे जो दस मिनट का डिक्टेशन लिखेंगे 140 की स्पीड का, इसमें आपको बहुत ही कॉन्फिडेंस की आवश्यकता है। और कॉन्फिडेंस जब ही डेवलप होगा जब आपके पास बढ़िया बढ़िया आउटलाइन होंगी, लिखने का आप में जुनून होगा। जब आप बढ़िया आउटलाइनों का प्रयोग करेंगे तो निश्चित रूप से 140 शब्द प्रति मिनट गति को प्राप्त कर पाएंगे। अगर आप में लिखने का जुनून नहीं है तो बहुत ही मुश्किल है 140 शब्द प्रति मिनट गति की आउटलाइन बनाना। इसके साथ ही ये भी बता दूं मैं आपको कि जो भी व्यक्ति जो 140 का डिक्टेशन देगा वो फ्रेजेस का उपयोग करेगा, बगैर फ्रेजेस के उपयोग के वो बोल ही नहीं पाएगा। अतः आपको सबसे पहले आवश्यकता इस बात की है कि बढ़िया से बढ़िया फ्रेजेस का उपयोग करना पड़ेगा आपको। दूसरी बात मैं बताना चाहूँगा कि अब पैटर्न बदल चुका है। पहले के बच्चे जिस तरीके से तैयारी करते थे, पुरानी किताबों से पढ़ाई करते थे, पुरानी किताबों के माध्यम से जो आउटलाइन होती थी उसी को आगे बढ़ाने की कोशिश करते थे, लेकिन अब वो कारगर उपयोगी सिद्ध नहीं हो पा रही है। इसके लिए नया साहित्य, नई आउटलाइन, नई नई विधाएँ सामने आ गई है। पूरी शब्दावली भी बदल गई है। ये भी ध्यान रखें आप, जब आप कोई डिक्टेशन लेते हैं, पहले कभी भी डिक्टेशन के अंदर अंग्रेजी बहुल शब्द नहीं आता था, लेकिन आज आप एक भी डिक्टेशन लेंगे तो उसमें <clears throat> अंग्रेजी के शब्द की बहुलता मिलेगी। तो अंग्रेजी शब्द जैसे ही आता है बच्चे के हाथ रुक जाते हैं, लिख नहीं पाता है। तो इन सब बातों को आपको ध्यान रख के शॉर्ट हैंड की गति बढ़ानी है। तो सबसे पहले मैं उन बच्चों से निवेदन करूंगा जो रिपोर्टर और स्टेनोग्राफर की तैयारी कर रहे हैं, वे अपनी गति बढ़ाने के लिए अच्छा सम्यक साहित्य पढ़ें और अच्छी अच्छी आउटलाइनें बनाने की कोशिश करें। मैंने टोटल इस विषय पर दस किताबें लिखी है। उन किताबों के बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा। सबसे पहले मेरी पुस्तक ये परिष्कृत हिन्दी आशुलिपि पुस्तक है। इस पुस्तक को इस कदर से बनाया गया है कि बच्चा स्वयं बगैर किसी शिक्षक की मदद के भी इससे शॉर्ट हैंड सीख सकता है। इसमें रेखाकृतियों को मैंने शुरू में काट के बताया है। क, ख, ग, घ जो है, इसमें सब प्रणालियों में बीच में काट के बताया जाता है। इसमें मैंने शुरू से ही काट के बताया है ताकि बच्चा आराम से इस शॉर्ट हैंड को सीख सके। इसके बाद इसमें जो भी सब्जेक्ट हैं या जो भी एस टी आर लूप है, एस टी लूप है, हाल्विंग प्रिंसिपल है, डबलिंग प्रिंसिपल है, स का व्रत है, सनहुक है, स्व है, ये जितने भी हैं इन सबको विषय पर खूब शोध किया गया है। शोध करने के बाद उन शब्दों का कलेक्शन किया गया है। जिस चैप्टर में जो शब्द आ रहे हैं, जैसे इस का चाप है, तो इस तरह के चाप से संबंधित सारी आउटलाइनों को इकट्ठा किया गया है और उसको नियमबद्ध तरीके से बताया गया है। आप ताजुब करेंगे, मेरी इस पुस्तक को जिन किसी बच्चे के भी हाथ में गई, उस बच्चे ने इस किताब का भरपूर उपयोग किया है और इसके साथ ही इस पुस्तक के माध्यम से वो अपने आप की गति बढ़ाने में भी सफल हुए हैं। पुस्तक के अंदर जो डिक्टेशन दिए हैं, वो डिक्टेशन भी इतने कारगर उपयोगी सिद्ध हो रहे हैं बच्चों के लिए, क्योंकि जिस सब्जेक्ट को मैंने टच करा, इस तरह चाप को करा, तो उसमें इस तरह चाप के शब्द ही आएंगे, दूसरा कोई शब्द नहीं आएगा। ये बात को ध्यान रखना आपको। तो बच्चों, ये परिष्कृत हिन्दी आशुलिपि ये मेरी सीखने की पाठ्य पुस्तक है, बहुत ही उपयोगी पुस्तक है। जो बच्चे जिनके हाथ में भी एक पुस्तक है, वे स्वयं इस पुस्तक के माध्यम से 100, 120, 130 की गति इस पुस्तक के माध्यम से निकाल सकते हैं। इसके बाद मेरी किताब देखें, ये हिन्दी आशुलिपि उच्च गतिवर्धक वाक्यांश, ये भाग पाँच है मेरा। ये डबलिंग प्रिंसिपल पे पूरी किताब आधारित है। डबलिंग प्रिंसिपल का मतलब ये हुआ कि रेखाओं को द्विगुणीकरण करके लिखना। जिन बच्चों ने भी इस किताब का उपयोग किया है, निश्चित रूप से वे बच्चे रिपोर्टर की परीक्षा पास करेंगे। इसमें कम से कम पाँच हज़ार से ज़्यादा रेखाकृतियाँ हैं जो डबलिंग प्रिंसिपल पर आधारित है। इसके शुरू के पार्ट में जम्पल्ड आउटलाइन है, जो बड़े-बड़े शब्दों को छोटा करके लिखने का प्रयास किया गया है। इस गति, यही पुस्तक अपने आप में इतनी सक्षम है कि जो बच्चे रिपोर्टर की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही कारगर सिद्ध हुई है ये किताब। और इसके अंदर डिक्टेशन भी दिए हुए हैं और डिक्टेशन के साथ-साथ उसकी रेखाकृतियाँ भी दी हुई है, बच्चा उनकी भी मदद ले सकता है। किताब अपने आप में बहुत ही उपयोगी और कारगर रिपोर्टर्स के लिए है। इसके बाद मेरी ये किताब देखें आप, हिंदी आशुलिपि उच्च गतिवर्धक वाक्यांश भाग एक। ये किताब भी रिपोर्टर्स और स्टेनोग्राफर्स के लिए बहुत कारगर सिद्ध हुई है। ये संघ लोक सेवा आयोग, कर्मचारी चयन आयोग, केंद्रीय सचिवालय हिंदी परिषद, हिंदी शिक्षण योजना, औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, इन सब की परीक्षाओं के लिए बहुत ही कारगर है। जो बच्चे आईटीआई में परीक्षाएँ देते हैं उनके लिए भी बहुत उपयोगी है। अभी आप <clears throat> सौ शब्द प्रति मिनट गति की राजस्थान की परीक्षाएँ देना चाह रहे हैं बच्चे लोग, उनके लिए भी बहुत ही उपयोगी है। इस किताब की विशेषता ये है कि इसके अंतर्गत दो तरीके की आउटलाइन को मैंने समाहित किया है। दो तरीके से मतलब इसमें ये भाग सात किताब है, इसमें एक तरीके से जिस तरीके का जो प्रयोग करा है इसमें आपको बहुत ही अभिनव तरीके से आउटलाइन दिखाई गई है इसके अंदर। और इस पुस्तक के माध्यम से अंग्रेजी बहुल शब्द को भी मैंने सम्मिलित करने की कोशिश की है। इसमें नई नई करके सात से आठ हज़ार आउटलाइन इस पुस्तक में मिलेगी। ये किताब मेरा भाग सात है और इसकी मदद से आप अपने रिपोर्टर या स्टेनोग्राफर्स की परीक्षा आसानी से क्लियर कर सकते हैं। इसके बाद किताब मेरी भाग छः, ये भी लेटेस्ट प्रकाशन है मेरा। इसमें हिंदी और इंग्लिश आउटलाइन को समाहित किया गया है। इस पुस्तक के अंदर डिक्टेशन भी दिए हुए हैं और बहुत ही <clears throat> आसानी से हिंदी में शॉर्ट हैंड की आउटलाइन बनाने का इसमें मैंने कारगर प्रयोग किया गया। इस पुस्तक के अंदर अंग्रेजी बहुल शब्दों का बहुत ज़्यादा समा समावेशन किया गया है और जम्पल्ड आउटलाइन भी इसके अंदर दी हुई है। जिन बच्चों के भी हाथ में ये किताब आई है उन्होंने इसे इसका भरपूर उपयोग किया है और मैं समझता हूँ कि जो आने वाली परीक्षाएँ हैं उसमें वे इसका पूरा फ़ायदा उठाएंगे। इसके बाद मेरी ये पुस्तक देखिए, ये हिंदी आशुलिपि उच्च गतिवर्धक वाक्यांश भाग एक है। इस पुस्तक के अंदर मेरी जो पुरानी एक पुस्तक थी उसको रिवाइज़ किया गया है और आधा पोर्शन जो इसमें दिया है वो उच्च गतिवर्धक वाक्यांश से संबंधित है। इसमें भी सारा नवीन कलेक्शन है, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं। इस पुस्तक का अगर उपयोग करते हैं तो निश्चित रूप से आप बड़ी से बड़ी आउटलाइन को आसानी से बना पाएंगे। <clears throat> इसके बाद मेरी ये पुस्तक उच्च गतिवर्धक वाक्यांश भाग दो, ये पूरी पुस्तक काट अक्षरों पर आधारित है। जैसे उदाहरण के लिए party, Congress party, communist party, party ढेर सारी पार्टियां इसके अंदर। प से और भी कई तरीके से उपयोग किए हैं। नई नई करके इसमें 200 से 300 काट अक्षर का प्रयोग किया गया है, जो अलग अलग गति से अलग अलग चीज़ को आप बना पाएंगे। इसमें डिक्टेशन पैसेज भी दिए हुए हैं। इसके बाद मेरी भाग तीन ये पुस्तक बहुत ही कारगर उपयोगी सिद्ध हुई है। बच्चों, इस इस पुस्तक के बारे में आपको बताना चाहूँगा, कुछ लोगों ने इसकी नकल करी है और वे इसकी पुस्तक को बेच रहे हैं, तो आप ऐसे नक्कालों से भी सावधान रहें। इस किताब की जहाँ भी अगर आपको नज़र आती है नकल करते हुए पाई गई, आप मुझे सूचित ज़रूर करें। ये किताब अपने आप में बहुत ही कारगर उपयोगी, ये एस टी आर लूप, इस तरह का चाप, सर्कल, इसमें जितनी अभिनव प्रस्तुति दी है इस किताब के अंदर, इस किताब के माध्यम से आप जो गति प्राप्त कर सकते हैं, शायद हो सकता है कि इस तरीके का मैंने प्रयोग कभी मेरी ज़िंदगी में नहीं करा होगा इस किताब के अंदर। इसके बाद मेरी ये किताब भी देखिए, भाग चार, ये किताब भी अपने आप में बहुत ही यूनिक किताब है। इस किताब के अंदर फार्मूला टाइप आउटलाइन बनाई है। इसमें एक ही शब्द को आप विशेषता इस किताब की देखेंगे, एक ही शब्द को ढाई सौ तरीके से चलाया गया है। मुझे लगता है कि आज तक पूरे शॉर्टहैंड जगत के अंदर किसी भी व्यक्ति ने एक शब्द को ढाई सौ तरीके से चलाया हो। मैं ढाई सौ तरीके से बोल नहीं सकता, लेकिन आपको इसमें ढाई सौ तरीके से आउटलाइन देखने को मिलेगी। उदाहरण के लिए जैसे आशा, आशा शब्द को ढाई सौ तरीके से कैसे चलाया है वो देखें। <clears throat> जैसे आशा, आशा कर सकते हैं, आशा की जा सकती है, आशा नहीं की जा सकती है, आशा करने के लिए, आशा करने से पहले। इसी तरीके से इस पुस्तक के अंदर एक फार्मूला टाइप आउटलाइन बनी है जिसको आप आराम से बना सकते हैं। और इसके अलावा और भी कई आउटलाइन दी हुई है। और इसके अंदर दूसरी विशेषता है कि इसमें सौ से लगाकर एक सौ बीस तक के डिक्टेशन पैसेज भी हैं। जिन जिन बच्चों के भी हाथ में ये किताबें लगी हैं उन्होंने इसका भरपूर उपयोग किया है। इसके बाद मेरी पुस्तक ये देखें आप, डिक्टेशन पुस्तक, ये उन बच्चों के लिए हैं जो शुरू में शॉर्टहैंड सीख रहे हैं। इसमें कम गति से लगाकर हायर गति तक के डिक्टेशन दिए हैं। आप इसमें चालीस से लगाकर एक सौ पचास साठ तक की गति के डिक्टेशन मिल जाएंगे। इस पुस्तक के अंदर लेटर राइटिंग भी दी हुई है, लेटर किस तरीके से लिखे जाते हैं वो भी बताया गया है। इसके साथ ही इस किताब में आप देखेंगे कि डिक्टेशन में जो भी कठिन वर्ड आ रहे हैं या वाक्यांश आ रहे हैं उसको बैक साइड में उसको आउटलाइन बना के बताया गया है। ये किताब भी बच्चों के लिए बहुत ही कारगर उपयोगी सिद्ध हुई है। इसके बाद मेरी ये किताब जो बच्चे शॉर्टहैंड सीख रहे हैं उस उन लोगों के लिए बहुत ही कारगर उपयोगी सिद्ध हुई है। कारगर से मतलब ये है कि इसमें शब्द चिन्ह दिए हुए हैं, शब्द चिन्हों का प्रयोग, उससे शब्द अक्षर बनाए गए हैं और उसके बाद विभिन्न विभागों से संबंधित शब्दावलियाँ इसमें दी गई हैं। कोर्ट से संबंधित, शिक्षा से संबंधित, इंजीनियरिंग से संबंधित, मेडिकल से संबंधित, हर किसी विषय को टच करते हुए इस किताब को बनाया गया है। इसमें जो भी शब्द चिन्हा रहे हैं वे अपने आप में इतने कारगर उपयोगी सिद्ध हुए हैं। जिस बच्चे के भी हाथ में ये किताब आई है उन्होंने इस किताब का भरपूर उपयोग किया है और ये पुस्तक अपने आप में अद्वितीय पुस्तक है। तो बच्चों, ये मेरी दस पुस्तकों का सेट है। जिस किसी भी बच्चों को अगर इस किताबों की आवश्यकता हो तो मुझे nine four one four eight four two nine four nine पर अवश्य बताएँ। एक बात और बताना चाहूँगा, जिस किसी भी बच्चे के हाथ में ये किताबें आई है उन्होंने कभी भी अपने दोस्त को बताया नहीं कि ये किताब मैंने मंगाई है। इसलिए मेरा निवेदन है कि आप इन किताबों का खुद तो उपयोग करें और बच्चों को भी इसका उपयोग करके बताएँ कि ये किताब उपयोगी है। अब मैं आशा करता हूँ कि जो बच्चे स्टेनोग्राफर और रिपोर्टर की तैयारी कर रहे हैं वो इन पुस्तकों के माध्यम से अवश्य करें। मैं दावे से कहता हूँ कि इन पुस्तकों के अंदर नवीन से नवीन आउटलाइनों का समावेश किया गया है। आज की तारीख तक कोरोना काल से रिलेटेड सारी एवं टीकाकरण वाली शब्दावली भी इसके अंदर समाहित है। तो आप देखेंगे, इन पुस्तकों का प्रयोग करेंगे तो मैं दावे से कहता हूँ कि आपसे परीक्षा पास करने में कोई दूरी नहीं रहेगी। आप इजीली गोइंग लिखेंगे। सौ की स्पीड के लिए मैं इतना दावे से कह सकता हूँ, अगर इस आउटलाइन का आपने प्रयोग करा तो आप ये मान के चलें जो भी डिक्टेशन आएगा वो डिक्टेशन मोस्ट प्रोबेबली इस किताब के इर्द गिर्द ही घूमेगा, या इसमें जो वाक्यांश दिए जा रहे हैं वो वाक्यांश आप आराम से महसूस करेंगे कि इन वाक्यांशों का मैंने प्रयोग करा है। इसमें मैंने जितनी भी आउटलाइन बनाई है ये सब एक फार्मूला टाइप है। फार्मूले में जब हम किसी चीज़ को डालते हैं तो कितनी चीज़ें बना सकते हैं। जिससे सरकार, अब सरकार आपके पास एक सरकार होगी, दो सरकार होगी, दस होगी, इसमें कम से कम नहीं करके दो सौ तरीके की सरकारें होंगी। दो सौ तरीके की सरकारों से मतलब तमिलनाडु सरकार, कांग्रेस सरकार, कम्युनिस्ट सरकार, कई तरीके की सरकारें इसमें आपको मिल जाएगी। वो एक प्रिंसिपल बताया गया, एक बेस बताया। उस बेस को अगर आप फॉलो करेंगे तो निश्चित रूप से आप बड़ी से बड़ी आउटलाइन को छोटे से छोटा बना पाएंगे। तो आपसे निवेदन है बच्चों, आपको शुभकामनाएं देता हूँ अपनी परीक्षा के लिए और इन पुस्तकों के माध्यम से आप अपनी गति बढ़ाएं। जिन बच्चों के पास ये किताबें मेरी पहुँच चुकी है वो निश्चित रूप से इन पुस्तकों का उपयोग करके अपनी <clears throat> जीवन की लीला शुरू करेंगे और परीक्षा पास करेंगे। धन्यवाद।